dictation स्टार्ट होगा पाँच सेकेंड बाद। स्टार्ट। महोदय कॉमा यहाँ यह उल्लेखनीय है कि शीत युद्ध की समाप्ति व समाधान एशिया की घटनाओं तथा अफगानिस्तान से सोवियत सेना की वापसी से ही हुआ है। स्टॉप। अफगानिस्तान में लंबे अरसे तक चला युद्ध सोवियत संघ के अस्तित्व के लिए कष्टदायी और मुश्किल हो गया। स्टॉप। इस भयावह युद्ध से सोवियत सेनाओं की वापसी से अनेक घटनाओं ने जन्म लिया, जिनकी परिणति शीत युद्ध की समाप्ति से हुई तथा जिस जिसमें जर्मनी का एकीकरण तथा सोवियत संघ का विघटन शामिल है। स्टॉप। संक्षेप में शीत युद्ध का और इस तनाव का एशिया की एकता पर दूरगामी प्रभाव पड़ा। स्टॉप। एशिया के सभी देश चाहते थे कि क्षेत्र में शांति बनी रहे। स्टॉप। चीन और सोवियत संघ का सीमा विवाद कॉमा चीन और वियतनाम का झगड़ा और भारत व चीन का सीमा विवाद उस समय की परिस्थितियों को स्पष्ट करता है। स्टॉप। इस तरह से पाकिस्तान पूरी तरह से थाईलैंड और फिलीपींस के साथ अमेरिका के खेमे में चला गया था। स्टॉप। जापान अपने आर्थिक और व्यापारिक संबंधों के कारण पश्चिम के देशों में सामीप्य स्थापित कर रहा था। स्टॉप। इससे एशिया की एकता को एक नया धक्का लगा है, क्योंकि एशिया के देश अलग-अलग खेमों में बंट गए थे। स्टॉप। 1960 के दशक में एक नया मोड़ आया कॉमा जब शीत युद्ध के समय में आसियान के नाम से एक नए गुट का प्रादुर्भाव हुआ। स्टॉप। इससे दक्षिण पूर्वी एशिया के देशों में नए आर्थिक और सुरक्षा संबंधी प्रयास किए गए। स्टॉप। इन देशों में सांस्कृतिक एकरूपता की वजह से भी एक नए गुट ने जन्म लिया। स्टॉप। लेकिन यह कहना कठिन होगा कि इन दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों से समूचे एशिया की पहचान या एकता बनाने में सहायता मिली है या उससे धक्का लगा है, क्योंकि इन देशों ने अपनी नीति बहुत स्पष्ट नहीं की और केवल अपने ही गुट के अंदर भूमिपुत्र नीति को जन्म दिया। स्टॉप। भारत भी अब आसियान का सहयोगी सदस्य बनने जा रहा है। पैरा। भारत की पहल से दक्षिण एशियाई सहयोग संगठन की स्थापना सन 1985 में की गई, जिसके फलस्वरूप पड़ोसी देशों के आपसी सहयोग के लिए नया वातावरण तैयार हुआ। स्टॉप। यह प्रयास शनैः शनैः उपयोगी रूप लेता जा रहा है कॉमा जो एशिया की पहचान बनाने की ओर महत्वपूर्ण कदम है। स्टॉप। व्यापार कॉमा निवेश कॉमा तकनीकी ज्ञान कॉमा संचार माध्यमों में बढ़ोतरी ने विश्व गांव के विचार को भी पैदा किया। स्टॉप। बढ़ते हुए व्यापार कॉमा निवेश कॉमा संचार एवं विज्ञान की आधुनिक तकनीकों ने पूरी दुनिया में एक दूसरे पर कॉमा निर्भर रहने के नए विचारों को जन्म दिया। स्टॉप। अंग्रेजी भाषा कॉमा हॉलीवुड कॉमा कंप्यूटर्स और उपभोक्ता संस्कृति ने पूरे विश्व को प्रभावित किया कॉमा जिससे देशों में फासले कम हुए कॉमा संस्कृति और सभ्यता भी प्रभावित हुई। स्टॉप। हो सकता है कि इसके अच्छे परिणाम न हो कॉमा ऐसी भी आशंका की जाती है। स्टॉप। उदाहरणतः जापान दूसरे महायुद्ध तक अपनी संस्कृति और सभ्यता व संयुक्त परिवार जैसी आधारभूत सामाजिक मान्यताओं को केवल अपनाए हुए नहीं था कॉमा बल्कि उससे चिपटा हुआ था कॉमा लेकिन जापान जैसे सभ्यता वाले देश भी यूरोप के प्रभाव से बच नहीं सके। स्टॉप। महोदय कॉमा दूसरे शब्दों में आर्थिक कॉमा व्यापारिक निवेश और तकनीकी कारणों से द्वितीय महायुद्ध के बाद और शीत युद्ध के दौरान एशिया के देशों में पुनः धुंधलापन पैदा हुआ। स्टॉप। लेकिन कॉमा यह बात सही नहीं है कि एशिया की संस्कृति और सभ्यता को पश्चिम के प्रभाव और आधुनिकतम तरीकों ने नष्ट कर दिया कॉमा हाँ एक धक्का जरूर दिया। स्टॉप। पर समय समय पर एशिया का यह रूप कॉमा एशिया की यह सभ्यता और संस्कृति बलशाली तरीके से उदयमान होती दिखाई देती है। स्टॉप। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 1945 में अपनी पुस्तक डिस्कवरी ऑफ इंडिया में एशिया की पहचान पर लिखा है कि हजार वर्षों से।
जब यूरोप अपने अंधकार के युग में था, एशिया ने अपने मनुष्यों की प्रगतिशील आत्मा को प्रभावशाली ढंग से दर्शाया। स्टॉप। उन्होंने यह विश्वास भी जताया कि एशिया की संस्कृति और सभ्यता यूरोप की संस्कृति और सभ्यता से अधिक प्राचीन है। स्टॉप। आज के दिनों में भी चीन के नेता अपने यहाँ आध्यात्मिक क्रांति की बात करते दिखाई देते हैं, कॉमा और अपने आर्थिक विकास को भी प्रतिबिंबित करते हैं। स्टॉप। मलेशिया के प्रधानमंत्री भी बड़े गर्व के साथ मलेशिया के रास्ते की बात करते हैं, कॉमा और आधुनिकता और पारंपरिक संस्कृति के मिश्रण से मलेशिया का विकास करना चाहते हैं। स्टॉप। भारत के प्रधानमंत्री भी मध्य मार्ग की बात करते हैं, जिसको वे भारत का पारंपरिक विचार कहा करते हैं। स्टॉप। वियतनाम के यशस्वी नेता भी साम्यवादी विचारधारा को पारंपरिक सहिष्णुता के अनुसार ढालना चाहते थे। स्टॉप। एशिया के इन सब नेताओं की समय समय पर की गई घोषणाओं का वर्तमान संदर्भों में पूरा अर्थ लिया जाना चाहिए, जो एशिया की पहचान को नए सिरे से बनाने में सहायक सिद्ध हो रहा है। पैरा। यहाँ यह भी बताना उचित होगा कि हाल के वर्षों में एशियाई देश, कॉमा विशेष रूप से पूर्वी एवं दक्षिणी पूर्वी एशिया के देश, कॉमा एशिया के सुदृढ़ देशों के रूप में उभरे हैं और इन देशों के आर्थिक विकास की दर विश्व के किसी भी अन्य देश के आर्थिक विकास की दर से अधिक है तथा जिनके कॉमा आने वाली शताब्दी में कॉमा विश्व आर्थिक व्यवस्था के निर्माताओं के रूप में उभरने की आशा है। स्टॉप। आर्थिक सफलता की इन कहानियों का श्रेय मुख्य रूप से अनुशासित कार्य, कॉमा किफायत एवं बचत की ऊंची दरों जैसी एशियाई विशेषताओं को जाता है तथा इनसे देशों की जनता के जीवन स्तर में सुधार आया है और एशिया की पुनः खोज जैसा वातावरण बन रहा है। स्टॉप। एशिया के देशों में अब आपसी भाईचारे की भावना उभर रही है।
और इससे ये देश परस्पर निर्भर हो रहे हैं तथा शीत युद्ध के प्रभाव से मुक्त होते जा रहे हैं। स्टॉप। हमारी सरकार ने अपने एशियाई पड़ोसियों के साथ बेहतर संबंध बनाने में पहल करके इस बदलते रुख के प्रति सकारात्मक रवैया अपनाया है। स्टॉप। इन सब प्रश्नों का जवाब आज उपलब्ध नहीं है, कॉमा लेकिन शनैः शनैः इन प्रश्नों में ही इसके उत्तर मिलेंगे। स्टॉप। एशिया अपने इन प्रश्नों के उत्तर में एक नए एशिया को जन्म देगा और अपनी एक नई पहचान बनाएगा। स्टॉप। यूरोप और अमेरिका के आधुनिक औद्योगिक विकास में फर्क नजर आता है। समाप्त।